हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel academic excellence in school में। आज के दिन हम सॉल्व करने वाले हैं day 19 की वर्कशीट। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, हर एक अंग्रेजी अक्षर का मान निकालें और बॉक्स में लिखें। तो ये अंग्रेजी अक्षर है A B C D E, इनका हमें मान निकालना है। तो 49 डिवाइड बाय 7, पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, ये आता है 7, 7 को 7 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा 1। ठीक है, ऐसे ही 15 प्लस 13 को ऐड करेंगे तो ये आएगा 28, 28 में से 24 माइनस करेंगे तो यहाँ पर आएगा 4। ऐसे ही 81 डिवाइडेड बाय 9 करेंगे तो आएगा 9, 9 में से 0 माइनस करेंगे तो यहाँ आएगा 9। ठीक है, ऐसे ही 12 प्लस 16 डिवाइडेड बाय 4, तो पहले हमने ब्रैकेट को सॉल्व करना है तो 16 को 4 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा 4 और 12 प्लस 4 होता है 16। फिर 25 into twenty minus nine, twenty minus nine bracket को पहले सॉल्व करेंगे ये आएगा 1, 1 को 25 से इंटू करेंगे तो ये आएगा 25। अब यहाँ पे A B C D E, तो ए का मान आ रहा है 1, बी का मान आ रहा है 2, सी का मान आ रहा है 9, डी का मान आ रहा है 16 और ई का मान आ रहा है 25। तो ये हम कह सकते हैं ये 1 का स्क्वायर है, ये 2 का स्क्वायर है, ये 3 का स्क्वायर है, ये 4 का स्क्वायर है और ये 5 का स्क्वायर है। तो इसका पैटर्न है, ये सभी डिजिट्स का स्क्वायर यहाँ पर हो रहा है। अब इसे सॉल्व करते हैं। प्रत्येक बॉक्स में सही उत्तर पर गोल घेरा लगाएं। तो ये एक बॉक्स है, यहाँ पर सही उत्तर लगा के हमें घेरा लगाना है। पचपन माइनस नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, तो 55 में से 54 जाएंगे तो यहाँ पर एक आंसर आएगा। 75 माइनस पचास होता है 25, 25 को 5 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आएगा 5। ठीक है, ऐसे ही नाइन प्लस नाइन ये होता है 18, 18 को 2 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आएगा 9। 5 इंटू पाँच यहाँ होता है 25, 25 में से 10 घटाएंगे तो फिर आ जाता है 15। अड़तीस डिवाइडेड बाय बीस डिवाइडेड बाय टेन, तो पहले इसको सॉल्व करेंगे, ये आएगा 2, फिर 2 से 38 को डिवाइड करेंगे तो ये आएगा 9। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है, पहले आ रहा है 1, फिर आएगा 5, फिर 9, फिर 15 और फिर 19। क्वेश्चन नंबर 3, सबसे पहले ए बी सी और डी का मान निकालें, फिर A plus B plus C plus D का मान निकालें और यह बताएं कि यह सैंतीस के बराबर है या नहीं। तो सबसे पहले ए का मान निकालते हैं। ए का मान निकालने के लिए सबसे पहले हमें ब्रैकेट सॉल्व करना होगा। ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस डिवाइडेड बाय सोलह, तो ये हो जाएगा 2। तो ए का मान आ रहा है हमारे पास 2। ऐसे ही बी का मान निकालते हैं, ये होगा एट प्लस टू, तो बी का मान हमारे पास आ रहा है 10। ऐसे ही सी का मान निकालते हैं। सी का मान निकालने के लिए पहले हमें इंटू करना होगा, तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः, आठ में छः गया दो और दस जोड़ेंगे तो ये होगा बारह, तो सी का मान आ गया 12। ऐसे ही डी का मान सत्रह माइनस चौबीस डिवाइडेड बाय छः, तो सबसे पहले इसको करेंगे तो ये आएगा चार, सत्रह में से चार गया तो आएगा तेरह। दो दस बारह तेरह को ऐड करेंगे, ये दो है, बी दस है, सी बारह है और डी तेरह है। तो क्या इनको ऐड करके सैंतीस आता है या नहीं आता है? तो दो दस बारह तेरह को अगर हम ऐड करते हैं, तीन दो पाँच दो सात, हाँ जी सैंतीस आ रहा है। तो इसका सही आंसर होगा कि यह इसके बराबर आता है, बराबर आता है। क्वेश्चन नंबर फोर में जमुना ने एक पंखा एक सौ अस्सी रुपये की हानि पर छः सौ नब्बे रुपये का बेचा। देखिए छः सौ नब्बे रुपये का बेचा है और एक सौ अस्सी रुपये की उसे हुई है हानि। तो हानि अगर हम जोड़ेंगे बेचे हुए माल में तो हम कितने का खरीदे हैं यह निकल के आ जाएगा, ये होगा आठ सौ सत्तर। क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं। एक किलो अंगूर पैंसठ रुपये का है तो बताएं तेईस किलो अंगूर कितने का होगा? तो पैंसठ रुपये का एक किलो है तो तेईस किलो कितने का होगा? पाँच तिया पंद्रह का पाँच, एक, छः तिया अठारह, एक उन्नीस, ठीक है, ऐसे ही पाँच दूनी दस का ज़ीरो, फिर एक, छः दूनी बारह, एक तेरह, तो ये हो गया हमारा five nine four one, one four nine five. तो वन फोर नाइन फाइव का तेईस किलो अंगूर खरीदा जाएगा। राजू ने बीस लीटर दूध आठ सौ रुपये में खरीदा, बीस लीटर दूध आठ सौ रुपये में खरीदा और यही बीस लीटर दूध पैंतालीस रुपये प्रति लीटर बेचा। तो जो बेचने का मूल्य है वो है पैंतालीस रुपये प्रति लीटर और बीस लीटर बेचा गया है तो नौ सौ रुपये का कुल दूध बेच दिया गया। खरीदा कितने गया था? आठ सौ रुपये का। तो आठ सौ रुपये का खरीदा गया और नौ सौ रुपये का बेचा गया। तो ये खरीदा बेचा अगर हम देखें तो इसमें बड़ा कौन है? बेचा हुआ बड़ा है। जब बेचा ज़्यादा मूल्य का जाएगा और ख़रीदा कम मूल्य का जाएगा तो हमें फ़ायदा होगा, जो कि सौ रुपये का यहाँ पर फ़ायदा हो रहा है। तो यहाँ पूछ रहा है कितना फ़ायदा, तो सौ रुपये का फ़ायदा हो रहा है। Thank you. अगली वर्कशीट को सॉल्व करते हैं।